नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और हम बात कर रहे हैं मिशन 2023 की। अगर आपको नहीं पता है कि मिशन 2023 क्या है तो मैं आपको बता दूं कि कक्षा बारहवीं में भौतिकी के लिए मैं, लेकिन इसके अलावा सभी सब्जेक्ट के लिए और दोनों बोर्ड परीक्षाओं के लिए हमारा CGBOARD का एग्जाम सीरीज चल रहा है। अभीप्सा का यह सीरीज है एग्जाम सीरीज मिशन 2023 और यहाँ पर जो है हम आपकी परीक्षा की शुरू से आखिरी तक पूरी तैयारी करा रहे हैं। physics के विषय में बात करें तो न सिर्फ जो है आपकी मुख्य परीक्षा यानी कि 70 मार्क का जो क्वेश्चन पेपर आपके हाथ में आएगा, बल्कि आपकी प्रायोगिक परीक्षाओं के लिए भी हम लोगों ने विशेष ध्यान दिया हुआ है। अगर आप हमारा एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं तो आपको यहाँ पर माइंड मैप मिलेगा, माइंड मैप मिलेगा। यहाँ पर जो है आपको हमारे स्पेसिफिकली तैयार शॉर्ट नोट्स मिलेंगे और इसके अलावा वन टू वन मेंटरशिप और हमारा जो है करियर और बाकी भविष्य की चीज़ों के लिए फुल फुल सपोर्ट आपको मिलने वाला है। तो जल्दी से ये एप्लीकेशन इंस्टॉल करें जो कि प्ले स्टोर में आपको मिल जाएगा। और अगर आप जो है ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपसे एक भी ऐसी वीडियो मिस ना हो जाए जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण हो सकती थी। आइए बात करेंगे गतिमान आवेश और चुंबकत्व की। ये हमारा अगला अध्याय है और ये यूनिट तीन में आता है। तो अब हमको बात करनी है कि यूनिट तीन मतलब क्या। हम लोगों ने ब्लूप्रिंट के मामले में एक पूरा का पूरा वीडियो डिस्कस किया हुआ है, जहां पर हम देख रहे थे कि हमारी स्ट्रेटेजी कैसे बनेगी, हम तैयारी कैसे करेंगे और उसका रिजल्ट हमें अच्छे से कैसे मिलेगा। आइए इसी मामले में एक बार फिर बात कर लेते हैं। हमारी इकाई तीन में कुल मिला के दो अध्याय हैं, अध्याय चार और अध्याय पाँच, और इन दोनों अध्यायों का नाम है गतिमान आवेश एवं चुंबकत्व और दूसरा अध्याय जो है अध्याय पाँच है चुंबकत्व एवं द्रव्य द्रव्य। अब यहाँ पर से इन दोनों अध्यायों को मिला के आपके सत्तर अंक की जो है जो प्रश्न पत्र है इसमें से तीन नंबर का एक प्रश्न यहाँ से और पांच नंबर का एक दूसरा प्रश्न यहाँ से मिलेगा। कुल मिला के आपसे आठ अंकों की अपेक्षा की जाएगी इन दो अध्यायों को मिला के। उनमें से एक आज हम शुरू कर रहे हैं। यहाँ पर जो डिस्कशन हो रहा है वो दो तरीके से जो है आपके सामने आ रहा होगा। पहला ये कि हम जो है पूरे टॉपिक का यानी कि पूरे अध्याय का एक बहुत फास्ट रिवीजन करते हैं ताकि कोई भी चीज़ हमारी नज़र से ना बच जाए, और उसके बाद में हम छत्तीसगढ़ की पुरानी मतलब पुराने प्रश्न पत्रों से, छत्तीसगढ़ की पूर्व परीक्षाओं से पूछे गए प्रश्नों को एक बार देखते हैं, उनको एनालाइज करते हैं, उनको लिखने का तरीका सीखते हैं और इस तरीके से हम अपनी तैयारी करते हैं पुख्ता। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है। जैसा कि हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र के समय में ये निर्धारित किया था कि भाई किसी भी आवेश के आसपास का वह क्षेत्र जहां पर दूसरा आवेश आते ही पहले आवेश की उपस्थिति को महसूस कर सके। किस तरीके से महसूस करेगा? उस पर बल लगने लग जाएगा। तो उस पूरे क्षेत्र को जो है हम विद्युत क्षेत्र कहते हैं। अब उसी तरीके से यहाँ पर जो है हम क्या बोल रहे हैं कि किसी भी चालक के आसपास का वह क्षेत्र जहाँ किसी दूसरे चुंबक द्वारा चुंबकीय बल का अनुभव किया जा सकता है। अब इस बार हम लोगों ने चालक का नाम क्यों लिया, हम लोगों ने चुंबक के आसपास का क्षेत्र क्यों नहीं बोला, इसके लिए जो है आपको एक इतिहास जानना जरूरी है जो कि बायोसेवर्ट्स लॉ के द्वारा जो है जुड़ा हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर एक प्रयोग था जहाँ पर एक ता, तार में जब भी हम धारा का प्रवाह करते थे तब वो आसपास के चुंबक को प्रभावित करता था और उस प्रयोग के चलते जो है हम लोगों ने धारा के ही चुंबकीय प्रभावों की चर्चा करने के लिए ये परिभाषा लिखी है। अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं हम कि चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता होती है उसका एसआई मात्रक टेस्ला होता है या फिर इसे वेबर वर्ग मीटर से प्रदर्शित करते हैं। सीजीएस पद्धति में इसी का मान जो है गाउस होता है और अगर आपसे एक अंक का प्रश्न पूछा जाता तो वो ये पूछा जाता कि एक गाउस में कितने टेस्ला होते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चुंबकीय क्षेत्र का मात्रात्मक निर्धारण कैसे किया जाए, मतलब ये है कि इसको नापा कैसे जाए। हम क्या देखते हैं कि जो चुंबकीय बल लग रहा है, भाई दूसरे चुंबक को उसकी उपस्थिति का पता कैसे चलेगा? बल के कारण। जो चुंबकीय बल लग रहा है वह आवेशों की मात्रा बढ़ाने से बढ़ जाता है। इसका मतलब ये है कि यदि विद्युत धारा के मान में जो है वृद्धि कर दी जाए तब भी जो है हमको बल बढ़ा हुआ दिखाई देगा। दूसरा, ये उसके आसपास जो है जो चुंबकीय क्षेत्र है उसको बढ़ा देने से भी जो है उसमें बल में वृद्धि हो जाती है। और ये जो है v sine theta, मतलब जो गतिमान आवेश है उस आवेश के ऊपर भी जो है अपनी बल की प्रतिक्रिया को बढ़ा देता है। अब इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने एक चुंबकीय क्षेत्र ले लिया। ये नहीं, ये ऐसे लेने की बजाय हम जो है एक चुंबकीय क्षेत्र ले रहे हैं। ये इसको देख करके आपको समझ जाना चाहिए कि चुंबकीय क्षेत्र जो है वो एक समान है और बाहर से अंदर की ओर जा रहा है। इसका मतलब क्या है, बाहर से अंदर की ओर जा रहा है, इसका मतलब ये है कि हमारा जो चुंबकीय क्षेत्र है उसको आप मानिए कि वो एक ऐसे तीर की तरह है जो आ करके इसके अंदर घुस रहा है। ठीक है, अब इस चुंबकीय क्षेत्र में यदि हम लोगों ने एक गतिमान आवेश को भेजा, मान लेते हैं कि हमारे पास में एक इलेक्ट्रॉन है और ये इलेक्ट्रॉन जो है वो v गति से जो है इसके अंदर प्रवेश करता है। अब देखिए कि हमारा आवेश जो है वो ऊपर जा रहा है, और जो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है वो अंदर जा रही है, तब ये आवेश एक विशेष प्रकार के बल का अनुभव करेगा। और इस बल की व्याख्या क्या होगी, F ये जो है आवेश की मात्रा से समानुपाती होता है। उसके बाद में F जो है वो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के समानुपाती होता है और F जो है वो ये, हाँ, आवेश की मात्रा को Q से प्रदर्शित करना चाहिए यहाँ पे, हाँ ठीक है। तो ये जो है और किस चीज़ से, V sine theta, मतलब यदि हम जो है इसको गतिशील रखेंगे तभी इसको बल का अनुभव होगा, यदि रुका हुआ आवेश है तो वो बल का अनुभव नहीं करेगा। तो अब गतिशील आवेश की का वेग और उसकी दिशा इन दोनों चीज़ों पर भी निर्भर करता है। इन तीनों चीज़ों को हम लोगों ने मिलाया तो हमको मिला F अनुपात अनुमान अनु F समानुपाती है Q V B sine theta के, ठीक है। और यहाँ पे जो है समानुपात मतलब अनुपातिक नियतांक हटा देंगे तो F is equal to four pi mu pi Q V B sine theta हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अनुपातिक नियतांक हटाने से ही हो जाएगा F बराबर फोर पाई बटा mu naught by four pi, ये हो जाएगा F बराबर mu naught by four pi और ये हो जाएगा Q V B sine theta. अब ये चीज़ें देख लेने के बाद में हम बढ़ते हैं आगे और आगे देखते हैं लॉरेंज का बल क्या है। लॉरेंज का बल क्या है इसको समझने के लिए जो है हमको ये समझना पड़ेगा कि जब भी कोई आवेश जो है वो दूसरे आवेश के संपर्क में आता है या चुंबकीय क्षेत्र के बल में संपर्क में आता है, तो भाई एक आवेश हम लोगों ने ले लिया और उस आवेश के साथ में क्या कर रहे हैं हम कि अगर ये यहाँ पर जो है हमको विद्युत क्षेत्र दिखाई देता है जिसको हम ई बोलते हैं, तो यहाँ पर खड़ा हुआ आवेश वो जो है बल का अनुभव करता है जो क्यू ई होता है। इसी प्रकार से एक आवेश है जिसको हम अगर चुंबकीय क्षेत्र में रख दें और वहाँ पर जो है खड़े रहने की बजाय अगर ये गतिशील आवेश है तो उस पर लगने वाले बल का मान क्या हो जाता है, F is equal to Q V B sine theta. अब इन दोनों जो है Q V B sine theta यानी कि क्यू वी क्रॉस बी, अब अगर इन दोनों को जो है हम ध्यान से देखें तो हमको क्या समझ में आएगा, हमको ये समझ में आएगा कि एक आवेश जो है एक साथ दोनों प्रकार के बलों का अनुभव कर सकता है। और यही बात जो है लॉरेंज ने कही। इन्होंने क्या, अच्छा यहाँ पर एक बात का करेक्शन है भाई, यहाँ पर जो है हम Q V B sine theta लगाते हैं, यहाँ पर प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो अब जो है हम क्या देखते हैं कि लॉरेंज ने दोनों बलों के को जो है जोड़ करके कुल मिला के लगने वाले बल का मान बताया, और कुल मिला के बल का मान क्या है, तो F बराबर क्यू ई धन F बराबर Q V B साइन थीटा, और यहाँ पर जो है हम लोगों ने क्यू बाहर निकाला और ये हो गया ई धन वी क्रॉस बी. तो इस प्रकार से ये लॉरेंस बल की कुल मिलाकर के परिभाषा है। तो अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, हम लोगों ने देखा कि किसी भी आवेश पर जो कि गतिमान है उस पर जो है कुल मिला के बल कितना लगता है, उस पर लगने वाले बल की गणना हम कर सकते हैं F बराबर, अब चलो इसको स्मॉल f ले लेते हैं, चलिए, है ना। तो हम बोल सकते हैं एफ एम मतलब मैग्नेटिक बल is equal to Q V cross B. अब इसको जो है हम किससे कनेक्ट करने वाले हैं, धारावाही चालक से कनेक्ट करने वाले हैं। चलिए तो हम क्या करेंगे, हम एक धारावाहिक चालक ले लेंगे और इस धारावाही चालक में जो है अब हम जो है लगने वाले बल की गणना कर रहे हैं। यदि यह कहाँ है, एक समान चुंबकीय क्षेत्र पर रखा हुआ है जिसकी तीव्रता B है, ठीक है। तो अब जो है हम क्या कर सकते हैं, हम सबसे पहले जो है कुल मिला के आवेश की बात करेंगे। कुल मिला के आवेश क्या होगा, यदि हम मान लें कि कुल मिला के मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या n है और हर एक इलेक्ट्रॉन में E का आवेश है, तो n गुणा E और ये जो है आपको कुल मिला के आवेश की बात करेगा। अच्छा, ये जो n है ये क्या है भाई, कुल मिला के तो हमको पता है कि प्रति एकांक मुक्त आवेश, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या n है, और यदि जो है यहाँ का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन मतलब अनुदैर्ध्य काट का क्षेत्रफल A हो और उसकी लंबाई A हो, L हो, तो कुल मिला के इस चालक का आयतन एन ए एल हो गया। और इसमें जो है अगर हम आ, मतलब ये कुल मिला के मुक्त आवेशों की, मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो गई। यहाँ पर अगर हम ई का गुणा कर दें तो यहाँ पर हमको क्या मिल जाएगा, कुल मिला के आवेशों का मान मिल जाएगा। अब देखिए ये V क्या है, V जो है वो धारा मतलब जो आवेश चल रहे हैं उनका वेग है, और यदि हम विद्युत धारा की बात करें तो VD जो है ये क्या है भाई, अनुगमन वेग, याद है आपको, ठीक है। और यहाँ पर जो है हमको B मिल जाता है, तो V क्रॉस B तो हमको पता चल गया। अब हमको क्या बोलता है, N E A V D. तो यहाँ पर देखिए I को हम लोग किस तरीके से जानते हैं, I is equal to N E A V D, और ये जो है कुल मिला के विद्युत धारा है। तो आप जो है वी डी को इन चीज़ों से मिला दीजिए और एल क्रॉस बी कर दीजिए, तो यहाँ पर हो जाएगा N E A V D, N E A V D, और उसके बाद में एल क्रॉस बी, यानी कि ये हो जाएगा I L B, L cross B, या फिर हम लोग लिख सकते हैं इसको I L B sine theta. और ये कुल मिला के जो है किसका मान हो जाता है, बल का मान हो जाता है। तो किसी चुंबकीय क्षेत्र पर यदि हम जो है धारावाही चालक रख देते हैं तो वो धारावाही चालक भी एक बल का अनुभव करता है, जिसको I L B sine theta के रूप में जो है हम कैलकुलेट कर सकते हैं। आगे की बात क्या है, वैद्युत परावैद्युतांक। अब जो है स्थिर वैद्युत परावैद्युतांक का जो है हम अगर बात करना चाहें तो मैं आपसे ये बोलूँगा कि भाई कूलम के नियम से हमको पता है F बराबर one by four pi epsilon naught और यहाँ है Q one Q to बटा आर का वर्ग। अब यहाँ पर जो है हम अगर बात करते हैं, यदि हम लोगों ने पहला आवेश Q1 यहाँ और दूसरा आवेश Q2 यहाँ लिया हुआ है तो इनके बीच में लगने वाला बल किन किन बातों पर निर्भर करता है, इनके बीच की दूरी कितनी है और इनके अपने परिमाणों का जो है गुणनफल कितना है। लेकिन एक महत्वपूर्ण बात जो है वो रह जाती है और वो क्या है कि यदि जो है हम इसके बीच के माध्यम को बदल दें तब भी जो है फोर्स मतलब बल के मान में अंतर आ सकता है। तो इस माध्यम के बारे में जिम्मेदारी किसने ले रखी है, परावैद्युतांक ने, एप्सिलॉन नॉट. और इसकी वैल्यू कितनी होती है, एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू होती है आठ दशमलव आठ पाँच गुणा दस की घात ऋण बारह और फैराड पर मीटर। ये जो है आ, किसी माध्यम के बारे में हमको बताता है। इसी प्रकार से जब हम जो है पारगम्यता की बात करते हैं तो इसका क्या मतलब होता है, चलिए देखते हैं। पारगम्यता हम देखते हैं कि यहाँ पर अगर हम लोगों ने उत्तरीय ध्रुव और यहाँ पर अगर हम लोगों ने दक्षिणी ध्रुव रखा है तो इनके बीच में जो है जो लगने वाला बल है वो किस तरीके से निर्धारित होगा, विद्युत सॉरी चुंबकीय बल रेखाओं के द्वारा। यदि हम इसके बीच में कोई पदार्थ रख देते हैं तो उस पदार्थ की उत्कृष्टता इस बात पर निर्भर करेगी कि इसके अंदर से कितनी आसानी से विद्युत बल रेखाएं गुजर सकती हैं। इसको प्रदर्शित करने के लिए हमारे पास में एक नियतांक है म्यू नॉट बाई फोर पाई, और इसको जो है हम इसका इसका मान जब हम देखते हैं तो ये होता है दस की घात ऋण सात। यही बात हम लोगों ने यहाँ पर की हुई है। जब हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालते हैं तो यहाँ पर I D L sine theta बटा आर का वर्ग, ये आप कहाँ पढ़ रहे होंगे, ये आप बायोसेवर्ट्स लॉ में देख रहे होंगे। तो ये जो mu naught by four pi है, इसमें से ये जो है क्या प्रदर्शित करता है, वो पारगम्यता को प्रदर्शित करता है, किसकी, माध्यम की। और इसका मान दस का घात ऋण सात है। और इसका जो है अगर हम आ, आ, क्या कहना चाहिए, इसका जो है इकाई निकालना चाहें तो ये हो जाएगा टेस्ला प्रति मीटर, टेस्ला मीटर प्रति एम्पियर। इस प्रकार से हम लोगों ने ये चीज़ें सीखी। अभीप्सा का ये जो एप्लीकेशन है, यहाँ पर आपको हमारे पूरे कोर्स के बारे में पूरी जानकारियाँ मिलेंगी। हमारे हर चैप्टर से रिलेटेड कुछ फ्री वीडियोस हैं और कुछ के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ता है। तो यदि आप जो है डिटेल में देखना चाहते हैं या अगर अभी आप अपने जूनियर्स को या दूसरे विद्यार्थियों को जो है हमारे बारे में बताना चाहते हैं तो ये एप्लीकेशन प्ले स्टोर से डाउनलोड करें और हमारी जो है सारी सुविधाओं का अधिकतम लाभ उठाएं। ये परीक्षा का समय है और यहाँ पर जो है आप अपनी तैयारी में कोई भी कमी नहीं छोड़ सकते। तो जब आप कमी नहीं छोड़ना चाहते हैं तो हम भी यही चाहते हैं कि आप हमसे जुड़ें और हम एक दूसरे को अधिकतम लाभ पहुंचा सकें। चलिए आइए मिलते हैं हम अगले वीडियो में, वहां पर भी कुछ महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा की जाएगी। तो तब तक के लिए धन्यवाद।